नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक लाइव एग्जांपल के बारे में बताऊंगा कि अगर suicide के जो केसेस हैं इंडिया में लगातार बढ़ते जा रहे हैं, क्या उसके पीछे का कारण है, मेजॉरिटी क्यों suicide कमिट कर रही है। उससे पहले एक कोट बताऊंगा आपको। देखिए, अगर खोल दिया होता दिल यारों के साथ तो ना खोलना पड़ता आज औजारों के साथ। It means कि अगर आपके मन में कुछ है, कोई भावना है, कोई बात है जो आप किसी से शेयर करना चाहते हैं, तो प्लीज़ उसको अपने दिल में मत रखिए। कोई ऐसा पर्सन, कोई ऐसा व्यक्ति, कोई ऐसा आपका चहीता दोस्त हो सकता है, माता-पिता हो सकते हैं, फ्रेंड हो सकता है, कोई आपका पार्टनर हो सकता है, कोई टीचर हो सकता है, कोई काउंसलर हो सकता है, कोई एडवोकेट हो सकता है, कोई भी हो, होना इंसान चाहिए। इवन आप डायरी भी लिखें तो भी दिल को सुकून दे सकते हैं। पर कुछ केसेस हैं जहां पर suicide होता है और जबकि suicide करने की वजह नहीं होती। लाइफ में बहुत बार ऐसे हमारे पास टर्निंग पॉइंट्स आते हैं जहां पर आकर लगता है कि नहीं यार, अब, अब कंटिन्यू होगा, I quit. But that's not the point my dear friends. यहाँ पर बात करेंगे ayesha suicide case की। तो ayesha के बारे में जान लेते हैं। Ayesha बानो मकरानी इनका फुल नेम है। इनकी एज 23 इयर्स थी। Suicide की डेट की बात करें तो 25 फरवरी, अभी जो बीती है 2021 की 25 फरवरी, 25 ऑफ फरवरी, उस दिन उन्होंने साबरमती रिवर में छलांग लगाकर suicide कमिट कर लिया। बात करें इनकी मैरिज की तो इनकी मैरिज हुई थी 2018 में। इनके हस्बैंड का नाम था aarif khan। इन्होंने, लड़की वालों ने, मतलब ayesha और ने, ayesha के घर वालों ने इनके ऊपर केस कर रखा था, जिसमें कि क्लेम करते हैं ayesha के फादर कि इन्होंने 1.5 लाख रुपए एज ए, एज ए दहेज, 1.5 लाख रुपए दहेज के तौर पर दे भी रखा था। और एक लेटर है जो उनके एडवोकेट के द्वारा प्रेजेंट किया गया था कोर्ट में, जिसमें उन्होंने बताया कि ayesha को 4 दिन तक एक कमरे में बिना खाने के रखा गया था। तो मतलब इतना मेंटली टॉर्चर, इतना फिजिकल टॉर्चर किसी के ऊपर किया जाए, फिर वो उनको सज़ा दिलवाने की बजाय suicide कमिट कर रहे हैं। That's not fair my dear friends. वहाँ पर होना ऐसा चाहिए था कि उनके खिलाफ कंप्लेंट करवाते यार, कंप्लेंट करवाइए। 306 में तो देखो अपने आप हो गई, अबेटमेंट टू suicide तो हो ही गया, वो भी लग गई अब तो इनके ऊपर।
हस्बैंड aarif khan है डेढ़ लाख का, ठीक है। एक जो मेन पॉइंट है वो ये है कि जो ayesha की जो शिकायत थी, देखो ayesha जो है वो aarif khan से बहुत प्यार करती थी। उन्होंने अपने वीडियो वायरल जब हुआ उनका तो वीडियो में भी यही कहा था कि हाँ, जब हम उनसे प्यार करते हैं तो पापा जो केस है वो अब आप वापस ले लीजिए, उसको विड्रॉ करवा लीजिए। जिनके साथ हम प्यार करते हैं, जिनके साथ हमारे इतने अच्छे संबंध हैं, उनके ऊपर ऐसे केस थोड़ी किया जाता है। तो aarif khan जो हैं, खान का अफेयर किसी के साथ चल रहा था और ayesha जी का ये कहना था कि aarif khan किसी के साथ बातें करते थे घंटों तक, और वो भी ayesha के सामने, जो कि एक इंडियन वुमेन को तो एटलीस्ट टॉलरेबल नहीं है उनके लिए, वो टॉलरेट नहीं कर सकते। कोई भी वुमेन अपने हस्बैंड की ऐसी शेयरिंग टॉलरेट नहीं कर सकती। इश्यूज़ की अगर बात करें तो इन्होंने suicide करने से पहले बहत्तर मिनट, अप्रॉक्स बहत्तर मिनट, 72 मिनट्स कॉल किया अपने हस्बैंड से। इनके हस्बैंड ने एक स्टेटमेंट दिया, मरो तो फिर मुझे वीडियो भी भेजना, ठीक है, अगर मरेगी तो मुझे वीडियो भेजना, ऐसा एक स्टेटमेंट था जो कि उनको लाइबल कर देता है under section 306 of Indian Penal Code. Indian Penal Code का सेक्शन अबेटमेंट टू suicide 306 ये कहता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी को इंस्टिगेट करता है, ऐसे अबेट करता है कि भाई हाँ किसी प्रकार से, तो उसको जो पनिशमेंट है वो इम्प्रिजनमेंट हो सकती है अप टू 10 ईयर्स, ठीक है, फाइन भी हो सकता है, और ये कॉग्निजेबल ऑफेंस है। आप इसकी शिकायत अगर पुलिस थाने में लेके जाएंगे तो सबसे पहले आपकी एफआईआर दर्ज करवाई जाएगी। नॉन बेलेबल है, इसमें बेल बहुत मुश्किल मिलती है। नॉन बेलेबल ऑफेंस ये नहीं होते कि सीआरपीसी के शेड्यूल में बताए गए हैं कौन से ऑफेंस कॉग्निजेबल हैं, कौन से नॉन कॉग्निजेबल हैं और कौन से ऑफेंस बेलेबल नॉन बेलेबल हैं। सबसे मेन जो इसे इशू है वो है डोरी हरासमेंट का। अब जो केस है, आपको क्या लगता है कि ये गर्लफ्रेंड वाला पार्ट है? नहीं, ये गर्लफ्रेंड वाला पार्ट सब्स्टिट्यूट पार्ट है। ये क्यों रखा गया 4 days in a room without food? Dowry harassment के लिए, जो इन्होंने इसके ऊपर केस कर रखा है ताकि ये केस वापस लिया जा सके। हमारी सिस्टर जो ayesha Bano Makrani थे, जो अब नहीं रहे, ऐसे ही कितनी न जाने लड़कियां हैं जो suicide करती हैं डॉरी हरासमेंट के कारण। As we are law students my dear friends, हमें ये निश्चित करना होगा कि what is the reason dowry harassment होती क्यों है, क्यों? मतलब यार क्या हम सक्षम नहीं है, हमारे हाथ पैर नहीं है क्या? हम अपने हाथ पैर से कमा के नहीं खा सकते क्या? हम दूसरे पे डिपेंड रहेंगे क्या? हम लड़की वालों पे डिपेंड रहेंगे क्या कि भाई वो हमें पैसे देंगे तब हम जिएंगे? क्या आप इसके काबिल भी नहीं हो क्या?
So these are all social issues related with legal issues. इस वीडियो में हमने ये जाना है कि ayesha suicide case में अब मीडिया ट्रायल भी चल रहा है। नॉर्मली अगर 306 की बात करें तो 3 महीने से लेकर 6 महीने तक जमानत हो जाती है, बट इस केस में थोड़ा लंबा चलेगा। और बात करें तो जो इसके हस्बैंड है aarif khan, उसको गुजरात पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, राजस्थान के पाली से इनको गिरफ्तार कर लिया है। और इनके, इनको कोई पछतावा नहीं है, कोई इनको गिल्ट फील नहीं हो रहा कि भाई हाँ मेरी वाइफ थी, मेरी वाइफ ने suicide कर लिया है। ऑल्दो वो कोर्ट का काम है इनको सज़ा देना, पर मुझे यहाँ तक लगता है कि इन्होंने 2 ज़िंदगियाँ ख़राब कर दी हैं। 2 नहीं, इन्होंने बहुत ही ज़िंदगियाँ ख़राब कर दी हैं। But it is a lesson for us, ये हम सबके लिए लेसन है कि समझो इस बात को, ayesha suicide case हुआ ही क्यों, Ayesha ने suicide किया ही क्यों। कोई और सुमन, कोई और श्वेता, कोई और दृष्टि या कोई और ayesha या कोई भी लड़की या लड़का suicide ना अटेम्प्ट करे। हम अक्सर ये सोचते हैं कि जो suicide है, जो suicide है उससे किसकी डेथ होती है। Suicide से फिजिकली अगर बॉडी की एग्जिस्टेंस की बात करें तो जिस पर्सन ने suicide अटेम्प्ट किया है उसकी एग्जिस्टेंस खत्म होती है। बट अगर मेंटली अगर किसी की बात करें तो जो उसके परिवार हैं, जो उसके रिलेटिव्स हैं, जो उससे संबंध रखते हैं, असली तौर पे suicide उनका हुआ है, उनका तो मर्डर हुआ है। तो please guys, it's a humble request, it's a motivational lecture for all of us, please suicide that's all, बिल्कुल खत्म कर दीजिए। ये वर्ड बना ही नहीं है, ये समझो ये बना ही नहीं है हमारी जिंदगी के लिए, तो बना ही नहीं है। कुछ भी हो पर ये नहीं चलेगा, कुछ भी हो, कुछ भी हो, मरना नहीं। अच्छे काम करने हैं, बढ़िया जीना है, अच्छा कमाना है, खाना है, बट डाउरी नहीं लेंगे और suicide नहीं करेंगे। धन्यवाद।